एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका विज्ञान कक्षा 8 अध्याय 9 और घर्षण के बारे में हम पढ़ेंगे। तो ये पाठ का है, सामने से लेके ये इसको पूरा पढ़ लेना है। और यहाँ पर देखिए कुछ चीज़ें दी गई हैं, इनको आपको देखना है। चलिए शुरू करते हैं हम लोग भी, इसमें कुछ काम भी करना है। तो नीचे दी गई घटना सामने दिए गए बॉक्स में लिखो, प्रक्रिया को देखो और अपना मत लिखिए, ठीक है जी। इस घटना या प्रक्रिया में घर्षण बल बढ़ेगा या घटेगा, सामने दिए गए बॉक्स में लिखिए। तो तो कारों, ट्रकों तथा बुलडोजर के टायर खांचेदार होते हैं। खांचेदार क्यों बनाए जाते हैं? घर्षण बढ़ाने के लिए। तो क्या लिखोगे? प्रक्रिया में घर्षण बल बढ़ेगा। प्रक्रिया ही तो देनी है, तो प्रक्रिया में घर्षण बल बढ़ेगा। केले के छिलके पर पैर रख जाता है तो फिसल जाते हैं। जी बिल्कुल फिसल जाते हैं। तो फिसलने का वजह क्या है? फिसलने की वजह है कि प्रक्रिया में घर्षण बल घटता है, यानी घटेगा। अब अगला बार लेते हैं कि कबड्डी के खिलाड़ी अपने हाथों में मिट्टी रगड़ते हैं। मिट्टी रगड़ते हैं पकड़ मजबूत करने के लिए। तो खिलाड़ी तो पकड़ मजबूत कब होती है? जब घर्षण बढ़े, तो प्रक्रिया में घर्षण बल बढ़ेगा। अब इसी तरह है कैरम बोर्ड पर महीन पाउडर छिड़कते हैं। तो कैरम बोर्ड पर जब महीन पाउडर छिड़केंगे तो क्या होगा? गोटियां तेजी से फिसलेंगी। फिसलेंगी मतलब प्रक्रिया में घर्षण बल घटेगा। ये लिखना है आपको, ठीक है। अब आ जाते हैं आगे, इसमें क्या होगा इधर भी देख लेते हैं। अब स्वचालित स्वचालित वाहन तथा साइकिलों की ब्रेक प्रणालियों में ब्रेक पैड का उपयोग करते हैं। ब्रेक पैड माने वही जो ब्रेक लगे रहते हैं रबर के गुटके। तो क्या है उसका काम क्या है? रबर के गुटका क्या करता है? जब दबाते हैं तो घर्षण बढ़ाता है। घर्षण बढ़ाता है इसका मतलब तभी तो गाड़ी रुकती है। तो प्रक्रिया में घर्षण बल बढ़ेगा। अब पंखा आवाज़ करता है तो उसमें तेल डालते हैं। बिल्कुल, जब पंखा चूं चूं करने लगता है, काफ़ी दिन का हो जाता है, तो उसमें तेल डालते हैं। तेल डालने से क्या होता है? वो चलने लगता है। इसका मतलब घर्षण बल घट गया, तो प्रक्रिया में घर्षण बल घटेगा। अब रोटी बेलते हैं तो थोड़ा सा सूखा आटा लगाते हैं। सूखा आटा लगाने से क्या होता है? सूखा आटा लगाते ही बेलन और चौकी के बीच में जो रोटी रहती है वो सरकने लगती है। सरकने लगती है मतलब प्रक्रिया में घर्षण बल घट गया, यानी घटेगा। ये लिखना है आपको। तो अब ये आ जाते हैं यहाँ पर प्रश्न नंबर एक, खाली स्थान वाले, ठीक है। तो खाली स्थान क्या है? नीचे दिए गए शब्दों का चयन कर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। चलो जी कर देते हैं। तो बाल बेयरिंग, ऊष्मा, कम आकृति, प्रकृति और सापेक्ष गति, इनको भरना है। तो घर्षण एक दूसरे के संपर्क में सतहों के बीच सापेक्ष गति का विरोध करता है। दूसरा, घर्षण से ऊष्मा उत्पन्न होती है, तो यहाँ ऊष्मा भर देना है, ठीक है। सर्पी घर्षण स्थैतिक घर्षण की तुलना में कम होता है, तो यहाँ कम भर देना है। घर्षण बल वस्तु की प्रकृति तथा आकृति पर भी निर्भर करता है, यानी आकार और साइज दोनों पर निर्भर करता है। तो कई मशीनों में बाल बेयरिंग का उपयोग करके घर्षण कम किया जाता है। बाल बेयरिंग वही जो छर्रे वाले रहते हैं ना, उसमें बेयरिंग जैसे पंख में लगे रहते हैं तो उस पर घूमता है। तो कई मशीनों में बाल बेयरिंग का उपयोग करके घर्षण कम किया जाता है, ठीक है जी। अब दूसरा प्रश्न लिखना है कि सही विकल्प के आगे सही का निशान लगाइए। तो शुरू करते हैं, निम्न में से किसमें घर्षण बल घटता है? तो इन सब में घर्षण बल तो बढ़ेगा है। इधर वाला कैरम बोर्ड पर पाउडर का उपयोग करने से घर्षण बल घटता है। दूसरे में है कि माचिस की डिब्बी को साइड से खुरदुरा क्यों बनाया जाता है? उसका घर्षण बढ़ाने के लिए, क्योंकि उसको घर्षण बढ़ाएंगे तभी तो वो जलेगी, है ना, घर्षण से ही तो जलती है, तो उसका घर्षण बढ़ाने के लिए इसको साइड से खुरदुरा बनाया जाता है। चलो अगला प्रश्न लेते हैं कि स्नेहक का प्रयोग मशीनों की क्षमता बढ़ाने के लिए किया जाता है, क्योंकि स्नेहक का मतलब होता है वो जो तेल ग्रीस जो क्या करते हैं, ये जो है घर्षण को कम कर देते हैं। तो यहाँ पर ये बी में लिखा हुआ है, यह घर्षण को कम कर देता है। अगला प्रश्न यह है कि जब पंखा पुराना हो जाता है तो चलते चलते वे जोर से आवाज़ करने लगता है। ऐसे में हम मिस्त्री को दिखाते हुए पंखे में तेल डालता है, क्यों? घर्षण बल कम करने के लिए। जैसे ही घर्षण बल कम करेगा तो वो आवाज़ देना बंद हो जाएगा और तेज़ी से चलने लगता है। अब अगला प्रश्न है, बूझो अपने घर जाना चाहता है, उसके सामने चार रास्ते हैं। ये रहा बूझो और ये चार रास्ते दिखाए गए हैं। एक रास्ता चिकनी मिट्टी का है, दूसरा है संगमर फर्श संगमरमर का, तीसरा गिट्टी का है और चौथा बर्फ का। तो इस पर जवाब ये देना है कि किस रास्ते पर बूझो के फिसलने की संभावना कम है। देखो जी, चिकनी मिट्टी में चलेगा तो भी फिसलेगा, घिसा संगमरमर बड़ा तेज़ी से फिसलता है, गिट्टी ये नहीं फिसलेगी, तो बर्फ बर्फ में भी फिसलेगा। तो जो गिट्टी वाला रास्ता है यानी रास्ता नंबर तीन, इससे इसको घर जाना आसान होगा।
अब ये है प्रश्न नंबर एक, अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को देखना है। शुरू करते हैं। तो घर्षण को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं? तो घर्षण को प्रभावित करने वाले कारक होते हैं वस्तु का आकार, वस्तु की प्रकृति, सतह या सतह का खुरदुरापन या चिकनापन आदि जो है घर्षण को प्रभावित करने वाले कारक होते हैं। अब आ जाइए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर दो। तो प्रश्न नंबर दो कह रहे हैं कि माचिस के बॉक्स की खुरदुरी सतह पर रगड़ने पर माचिस की तीली में आग क्यों लग जाती है? तो माचिस के बॉक्स की खुरदुरी सतह पर रगड़ने पर माचिस की तीली घर्षण के कारण उत्पन्न गर्मी से जल उठती है, ये लिख देना है। अब तीसरा प्रश्न है कि कैरम बोर्ड पर महीन पाउडर क्यों छिड़कते हैं? तो कैरम बोर्ड पर, कैरम बोर्ड और कैरम की गोटियों के मध्य का घर्षण कम करने के लिए कैरम बोर्ड पर महीन पाउडर छिड़कते हैं। यानी कि जितना उसमें चिकनाहट होगी तो गोटियाँ उतना तेज फिसलेंगी, ठीक है, इसलिए उसमें पाउडर छिड़कते हैं। समझाइए कि एक मोटर मैकेनिक मशीन चलने वाले पुर्जों के बीच ग्रीस या तेल का उपयोग क्यों करता है? तो किसी मशीन के गतिशील पुर्जों यानी भागों के बीच ग्रीस या तेल का उपयोग करते हैं तो वहाँ इनकी एक पतली परत बन जाती है तथा गतिशील पृष्ठ सीधे ही एक दूसरे को रगड़ नहीं पाते और घर्षण कम होने से गति सहज बन जाती है, यानी कि आसान हो जाती है। चलो अगला प्रश्न लेते हैं। खिलाड़ियों के जूते की तली एवं वाहनों के टायरों को खांचेदार क्यों बनाया जाता है? तो जवाब लिखिए, खिलाड़ियों के जूते की तली एवं वाहनों के टायरों को खांचेदार बनाकर घर्षण अधिक किया जाता है, जिससे मैदान या सड़क पर उनकी पकड़ अच्छी बनती है। समझ में आया? इसलिए जो है खांचेदार बनाया जाता है। अब जो है छठवां प्रश्न ले लेते हैं कि हवाई जहाज की आकृति पक्षी की आकृति के समान क्यों बनाई जाती है? तो इसका जवाब कुछ इस तरह देना है। किसी तरल तरल को विज्ञान में जो भी तरल पदार्थ होते हैं उनको द्रव या गैस दोनों को तरल बोला गया है, ठीक है ना। तो चाहे द्रव लिखेंगे तब भी तरल है और गैस लिखेंगे तब भी तरल। तो आप आगे शुरू करेंगे, तरल शब्द जब विज्ञान में इस्तेमाल होगा तो द्रव और गैस दोनों के लिए होगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो किसी तरल पर लगने वाला बल उसकी तरल के सापेक्ष गति पर निर्भर करता है। यही कारण है कि हवाई जहाज की आकृति पक्षी की आकृति के समान बनाई जाती है कि तरल यानी कि गैस का घर्षण कम हो जाए, यानी तरल का घर्षण, तरल का घर्षण।
का घर्षण कम हो जाए, है ना। तो घर्षण कम करने के लिए उसकी आकृति ऐसी बनाई जाती है। तो सातवां प्रश्न ये कह रहे हैं कि विराम अवस्था में किसी बॉक्स को गतिशील करना अथवा गतिशील बॉक्स को उसी दिशा में सरकाना, उपरोक्त दोनों कार्यों में से कौन सा कार्य आसान है, क्यों? तो जी इसका जवाब इस तरह दीजिए कि विराम अवस्था में किसी बॉक्स को गतिशील करने की अपेक्षा गतिशील बॉक्स को उसी दिशा में सरकाना आसान होता है, क्योंकि सर्पी घर्षण स्थैतिक घर्षण से हमेशा कम होता है। अब अगला प्रश्न ये है कि स्नेहक किसे कहते हैं तथा इसका उपयोग क्यों किया जाता है? तो इसका जवाब लिख लीजिए कि घर्षण कम करने वाले पदार्थों को स्नेहक कम स्नेहक कहते हैं। इनका उपयोग मशीनों के कलपुर्जों के बीच का घर्षण कम करने के लिए किया जाता है, जिससे कलपुर्जे अधिक समय तक कार्य कर सकें। ये इसका कारण है। ठीक है, अब नौवां नंबर लेते हैं। नौवां नंबर ये कह रहे हैं कि कारण लिखिए। चलो जी कारण बताओ। पहिए घर्षण कम कर देते हैं, दिए गए कथन को क्रियाकलाप द्वारा स्पष्ट कीजिए। तो चलो कर देते हैं। जब एक वस्तु किसी दूसरी वस्तु के पृष्ठ पर लुढ़कती है तो उसकी गति के प्रतिरोध को लोटनिक घर्षण कहते हैं। लोटनिक घर्षण सर्पी घर्षण से कम होता है, इसलिए अधिकांश मशीनों में सर्पण को बाल बेयरिंग के उपयोग द्वारा लोटन में प्रतिस्थापित किया जाता है, इसलिए पहिए घर्षण कम कर देते हैं। बात समझ में आ गया? अब दूसरा प्रश्न ये कह रहे हैं, सर्दियों में अक्सर लोग हाथ रगड़ते हैं, क्यों? तो इसका जवाब कुछ इस तरह लिख दीजिए कि हाथों को आपस में रगड़ने पर हाथों के बीच घर्षण उत्पन्न होता है। घर्षण के फलस्वरूप ऊष्मा उत्पन्न होने से हाथों के मध्य गर्मी का अनुभव होता है, इसलिए सर्दियों में अक्सर लोग हाथ रगड़ते हैं। समझ पाए? चलो जी, अब इसका भी जवाब दे दो। सर्पी घर्षण स्थैतिक घर्षण से कम क्यों होता है? तो इसका जवाब इस तरह लिख दीजिए कि किसी रुकी हुई वस्तु को विराम से गति प्रारंभ करने की स्थिति में घर्षण पर पार पाने के लिए वस्तु पर लगाया जाने वाला बल स्थैतिक घर्षण की माप होती है। इसके विपरीत किसी वस्तु को उसी चाल से गतिशील रखने के लिए आवश्यक बल उसके सर्पी घर्षण की माप होती है। तो अब ये तो दोनों का परिभाषा हो गई। अब उसके बारे में बता देना है कि जब वस्तु सरकना आरंभ कर देती है तो उसके पृष्ठ के संपर्क बिंदुओं को उतना समय नहीं मिल पाता कि वे फर्श के संपर्क बिंदुओं के संपर्क बिंदुओं में धंस सकें, अतः सर्पी घर्षण स्थैतिक घर्षण से कम होता है। ठीक है जी।
अब प्रश्न नंबर दस पे ले लो। प्रश्न नंबर दस ये कह रहे हैं कि घर्षण हानिकारक है, परंतु अनिवार्य भी। इस वाक्य को उदाहरण सहित समझाइए। तो समझा दे देते हैं कि यदि कोई वस्तु गति आरंभ कर दे तो घर्षण ना हो तो वह कभी नहीं रुकेगी। इस कारण हम दीवार में कील नहीं ठोक पाते, धागे में गांठ नहीं बाँध पाते, मकान का निर्माण नहीं कर पाते, इसलिए घर्षण अनिवार्य है। इसके विपरीत घर्षण हानिकारक भी है। घर्षण के कारण वस्तुएँ घिस जाती हैं, चाहे वह पेंच, बाल बेयरिंग अथवा जूते के सोल ही क्यों ना हो, इसलिए घर्षण जो है हानिकारक भी है। अब आ जाते हैं प्रोजेक्ट एक पर। ये रहा प्रोजेक्ट एक। तो प्रोजेक्ट एक में क्या दिया है कि दैनिक जीवन से संबंधित घर्षण के उदाहरणों को, यानी पाँच पाँच लिखना है, ठीक है। तो ऐसे उदाहरण जिसमें घर्षण को बढ़ाया जा बढ़ाया जाता है और ऐसे उदाहरण जिसमें घर्षण को घटाया जाता है। तो चलो, जूतों की ये अब ये बढ़ाने वाले में जूतों की तली में खांचे बनाते हैं तो बढ़ जाता है, टायर में खांचे, टायर खांचेदार बनाते हैं और वाहनों या साइकिलों में ब्रेक पैड लगाने से भी घर्षण बढ़ता है। खिलाड़ियों द्वारा हाथ में मिट्टी लगाने से भी होता है, जिम्नास्टों द्वारा हाथ में रुक्ष पदार्थ लगाने से भी घर्षण बढ़ता है। अब घटने किसमें है? कैरम बोर्ड पर पाउडर छिड़कना, दरवाजों खिड़कियों के कब्जों में तेल डालने से, मोटरसाइकिल, साइकिल या मोटरसाइकिल के पुर्जों में तेल या ग्रीस लगाने से भी घटता है। बे, बेयरिंग में ग्रीस लगा देने से, गतिशील कर पुर्जों में स्नेहन का प्रयोग करने से भी घर्षण को घटाया जाता है। ये हम लोग देखते हैं अपने जीवन में, ठीक है। अब प्रोजेक्ट नंबर दो भी ले लेते हैं। चलो, तो प्रोजेक्ट दो ये कह रहे हैं कि यदि घर्षण समाप्त हो जाए तो इससे जीवन किस प्रकार प्रभावित होता होगा, ऐसी दस परिस्थितियाँ लिखिए। यदि घर्षण समाप्त हो जाए तो जीवन कई प्रकार से प्रभावित होगा। चलने में परेशानी, दौड़ने में परेशानी, खड़ा होना मुश्किल, पगडंडी पर चलना मुश्किल, किसी वस्तु को पकड़ना मुश्किल, लिखना मुश्किल, चलती वस्तु को रोकना मुश्किल, कील ठोकना मुश्किल, गांठ में धागे में गांठ बांधना मुश्किल, भवन निर्माण करना असंभव हो जाएगा। अब ये कह रहे हैं, अगला प्रश्न ये है कि आपकी रुचि के कोई पाँच खेलों के नाम लिखिए जिसमें घर्षण बल कार्य करता है। तो हमारी रुचि के पाँच खेल जिनमें घर्षण बल कार्य करता है, फुटबॉल, कैरम, दौड़ लगाना, वेट लिफ्टिंग वेट लिफ्टिंग और कबड्डी खेलना, इन सब में घर्षण बल कार्य करता है।
अगला ये कह रहे हैं, अपनी प्रोजेक्ट फाइल में विभिन्न वाहनों के टायरों के चित्र चिपकाइए। तो जी ये टायरों के चित्र अखबारों वगैरह से कहीं से काट मिल जाएंगे, उनको निकाल निकाल के यहाँ लगा लेना है, ठीक है। तो इस तरह ये जो है अध्याय समाप्त होता है। मिलते हैं अगले अध्याय के साथ।